World Cup दो हज़ार तेईस में एक वक्त ऐसा आया था जब पाकिस्तान की टीम Semi-Final की दौड़ से लगभग बाहर नजर आ रही थी, लेकिन एक के बाद एक बदलते समीकरणों ने पाकिस्तान को Semi-Final में पहुंचने का दावेदार आखिरकार बना दिया है। यहाँ खास बात यह भी है कि अगर पाकिस्तान की टीम किसी भी तरह से Semi-Final में पहुंच जाती है तो उसका मुकाबला भारतीय टीम से ही होने वाला है। ऐसा इसलिए है क्योंकि World Cup दो हज़ार तेईस में टॉप तीन स्पॉट बुक हो चुके हैं और अब Semi-Final में पहुंचने वाली टीम चौथे स्थान पर ही रह सकती है। तो आइए नजर डाल लेते हैं कि कैसे होंगे Semi-Final के मुकाबले। नंबर वन पर काबिज टीम का Semi-Final मुकाबला नंबर चार पर रहने वाली टीम से होगा। नंबर दो और नंबर तीन पर रहने वाली टीम आपस में भिड़ेंगी। अब देखा जाए तो भारतीय टीम का World Cup दो हज़ार तेईस की पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पर रहना तय है। ऐसे में पाकिस्तान अगर क्वालिफाई कर जाती है तो वो Semi-Final में भारत से मुकाबला करती हुई नजर आएगी। हालांकि इसके लिए सबसे जरूरी यह है कि पाकिस्तान cricket टीम किसी तरह से Semi-Final में पहुंचे और पाकिस्तान के Semi-Final में एंट्री के लिए गणित क्या है वो हम आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आइए नजर डालते हैं कि कैसी है इस वक्त की Semi-Final की रेस। तो Semi-Final के चौथे स्थान के लिए इस वक्त चार टीमें रेस में हैं। न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और अफगानिस्तान चार चार जीत के साथ इस रेस में लगभग बराबरी पर है। यहाँ नेट रन रेट में न्यूजीलैंड की टीम सबसे आगे है, उसके बाद पाकिस्तान, फिर अफगानिस्तान और आखिर में नीदरलैंड है। नीदरलैंड भी दो जीत के साथ इस रेस में अभी भी टक्कर दे रही है, लेकिन नीदरलैंड के आसार बेहद कम हैं। तो अब आइए समझते हैं कि पाकिस्तान के Semi-Final में एंट्री के लिए क्या गणित है। तो पहला गणित, यहाँ अगर पाकिस्तान को Semi-Final में पहुंचना है तो उसकी पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि उसे अपने आखिरी मुकाबले में इंग्लैंड पर बड़े अंतर से जीत मिले। इसके साथ उसे ये दुआ करनी होगी कि अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड या तो अपने आखिरी मुकाबले हार जाएं या बेहद करीबी अंतर से जीतें, ताकि नेट रन रेट के आधार पर पाकिस्तान अंतिम चार में पहुंच पाए। दूसरा गणित, अगर पाकिस्तान की टीम इंग्लैंड के खिलाफ मामूली अंतर से अपना आखिरी मुकाबला जीत पाती है तब उसे ये दुआ करनी होगी कि न्यूजीलैंड की टीम हर हाल में अपने आखिरी मैच में श्रीलंका से हार जाए और अफगानिस्तान या तो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ ज्यादा बड़ी जीत दर्ज ना करे या वो अपने मुकाबले को हार जाए। तीसरा गणित, पाकिस्तान के लिए Semi-Final में पहुंचने का तीसरा समीकरण ये है कि अगर वो अपना आखिरी मुकाबला हार जाए तो उसे कोशिश करनी होगी कि हार का अंतर ज्यादा ना हो। फिर उसे ये भी दुआ करनी होगी कि न्यूजीलैंड की टीम श्रीलंका के खिलाफ विशाल अंतर से हारे। इसके साथ उसे अफगान टीम के भी आखिरी मुकाबले में हार की दुआ करनी होगी। वैसे क्या आप देखना चाहते हैं Semi-Final में भारत बनाम पाकिस्तान? कमेंट में हमें जरूर बताएं। अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें Cricinformer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।